अगर कोई आपको शादी करने के लिए 31 लाख रुपए दे तो आप क्या कहेंगे? सिर्फ शादी करने के लिए 31 लाख रुपए मिलना शुरू में घोटाला लग सकता है, लेकिन यह बिल्कुल सच है। एक देश वास्तव में जोड़ों को शादी करने के लिए प्रोत्साहन के रूप में पैसे दे रहा है। जी हाँ, आपने सही सुना। यह कहानी दक्षिण कोरिया की है। दक्षिण कोरिया में एक ऐसी योजना है जिसमें शादी के तोहफे के रूप में चांदी के चम्मच के बजाय जोड़ों को अड़तीस हजार डॉलर यानी लगभग इकतीस लाख रुपए दिए जा रहे हैं। ये शादी को बढ़ावा देने के लिए एक सरकारी पहल है और आप इसे प्यार करो अमीर बनो योजना कह सकते हैं। लेकिन यह प्यार भरा प्रस्ताव अचानक क्यों आया है? इसका कारण यह है कि दक्षिण कोरिया जनसंख्या संकट का सामना कर रहा है। जन्म दर में इतनी गिरावट आई है कि औसतन हर महिला सिर्फ आपको बताते चलें ज़ीरो दशमलव सात दो बच्चों को जन्म दे रही है। इसका मतलब है कि सौ महिलाओं में से सिर्फ बहत्तर बच्चे पैदा कर रही हैं और तब भी ज़्यादातर सिर्फ एक ही बच्चा है। इस संकट को देखते हुए सरकार ने लोगों को शादी करने और बच्चे पैदा करने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए वित्तीय प्रोत्साहन देने का फैसला किया है ताकि जनसंख्या में वृद्धि हो सके। नतीजतन अपने हनीमून बजट की योजना बनाने के बजाय नवविवाहित जोड़े अपने लिविंग रूम में बैठकर योजना बना सकते हैं कि शादी करने के लिए सरकार से मिलने वाले पैसे को कैसे खर्च किया जाए। Social मीडिया पर लोग इस योजना का मजाक उड़ा रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि उन्हें अपना पासपोर्ट तैयार करना होगा, जबकि अन्य इसे एक गंभीर मुद्दा मान रहे हैं। चेतावनी दे रहे हैं कि अगर हालात नहीं बदले तो देश अंततः गायब हो सकता है। लेकिन यह समस्या सिर्फ दक्षिण कोरिया में नहीं है, जापान भी जनसंख्या संकट से जूझ रहा है। जापान की जन्म दर इतनी कम हो गई है कि जहां पहले सालाना पाँच मिलियन बच्चे पैदा होते थे, अब वहां हर साल सिर्फ सात लाख साठ हजार बच्चे पैदा होते हैं। नतीजतन जापान भी अपनी आबादी को खतरनाक स्तर तक गिरने से रोकने के लिए लोगों को बच्चे पैदा करने के लिए प्रोत्साहित कर रहा है। इसलिए अगर आप शादी करने के बारे में सोच रहे हैं लेकिन आपके पास पैसे की कमी है तो आपको दक्षिण कोरिया की योजना पर विचार करना चाहिए। वहाँ की सरकार पैसे लेकर इंतजार कर रही है कि कोई आए, शादी करे और लाखों कमाए। इस वीडियो को देखने के बाद हमें कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको South Korea का लव बम्पर ऑफर कैसा लगा, और अगर आप किसी ऐसे व्यक्ति को जानते हैं तो ऐसे ऑफर के तलाश में हैं तो यह वीडियो उसके साथ ज़रूर शेयर करें। और हाँ दोस्तों, कॉमेंट्स बॉक्स में कॉमेंट करना ना भूलें।
पढ़ते रहिए fight against criminal daily newspaper.
आज की खबर में बस इतना ही। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।